Vaccine की 12 डोज लेने के बाद चर्चा का विषय बने हुए चौरासी साल के बुजुर्ग ब्रह्मदेव को लेकर अब बिहार के सर, स्वास्थ्य विभाग की तरफ से भारत सरकार को एक रिपोर्ट भेजी गई है और रिपोर्ट में कहा गया है कि चौरासी वर्षीय ब्रह्मदेव ने पूरे सिस्टम को तोड़ा है, यानी कि पूरे सिस्टम को एक प्रकार से धोखा दिया है, पूरे सिस्टम को बिगाड़ा है और भारत सरकार द्वारा जो गाइडलाइन तय की गई तय की गई थी उसका पालन ना करके उन्होंने बहुत बड़ा अपराध किया है। और अब जांच रिपोर्ट जो है वो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से भारत सरकार को भेजी जा चुकी है और अब यह तय हो चुका है कि चौरासी वर्षीय ब्रह्मदेव को जेल की सजा होगी, यानी कि उन्हें जेल की सलाखों के पीछे भेजा जाएगा क्योंकि उन्होंने तय गाइडलाइंस का पालन नहीं किया है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। चौरासी वर्षीय ब्रह्मदेव के घर में पुलिस वाले जबरन दरवाजा तोड़कर घुस जाते हैं क्योंकि उन्हें ब्रह्मदेव को गिरफ्तार करना था, लेकिन चौरासी वर्षीय बुजुर्ग ब्रह्मदेव घर से अपने गायब रहते हैं क्योंकि उन्हें इस बात की भनक लग चुकी थी कि पुलिस उन्हें कभी भी गिरफ्तार कर सकती है। पूरा मामला तब से शुरू हुआ जब उन्होंने इस बात का दावा किया कि उन्होंने दो बार Vaccine नहीं लिया है, बल्कि भारत सरकार का जो गाइडलाइंस है कि दो बार Vaccine लेना है उसे तोड़ते हुए बारह बार Vaccine लिया है और उन्होंने उस सबका हिसाब किताब भी रखा था कि उन्होंने किस Vaccine को कब लिया है। अब बिहार के स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि भारत सरकार द्वारा जो गाइडलाइन दिया गया था वह सब कुछ सोच समझ कर दिया गया था, यानी कि लगातार जो वैज्ञानिक शोध कर रहे थे उसके आधार पर दिया गया था, लेकिन पूरे सिस्टम को तोड़कर, पूरे सिस्टम को धोखा देकर चौरासी वर्षीय बुजुर्ग ब्रह्मदेव ने बारह टीका लगवाया, बारह डोज Vaccine का लिया, जो अपराध है और इस अपराध के लिए अब उन्हें सजा दी जाएगी, अब वे जेल भेजे जाएंगे। और इसी सिलसिले में बिहार के स्वास्थ्य विभाग की तरफ से भारत सरकार के स्वास्थ्य विभाग को एक रिपोर्ट भी भेज दी गई है जिसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि चौरासी वर्षीय ब्रह्मदेव ने सिस्टम को तोड़ने का काम किया है और सिस्टम को तोड़ने के कारण उन्हें अब सजा दी जाएगी। बिहार के स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख सचिव जो हैं अमृत प्रत्यय, वे भी बता रहे हैं कि स्वास्थ्य विभाग ने जो गाइडलाइन जारी किया था कि आपको केवल दो डोज लेना है और दोनों डोज के बीच में एक समय का जो अंतराल दिया गया था उसका पालन करना है, उसको तोड़कर ब्रह्मदेव ब्रह्मदेव जी की तरफ से एक बड़ी गलती की गई है, बड़ा अपराध किया गया है और अब उस अपराध की सजा उन्हें मिलेगी। फिलहाल एक तरफ चौरासी वर्षीय बुजुर्ग ब्रह्मदेव को लेकर पुलिस सख्ती कर रही है, लगातार उनके घर पर छापेमारी एक प्रकार से की जा रही है कि उन्हें गिरफ्तार की जा सके और वो लगातार घर से फरार चल रहे हैं। और दूसरी तरफ अब स्वास्थ्य विभाग इस बात को लेकर अन्य पदाधिकारी और अधिकारियों पर सख्ती बरत रहा है कि आखिरकार ऐसी गलती उनसे कैसे होती है कि कोई एक व्यक्ति बारह बार बारह बार टीका ले लेता है, बारह बार Vaccine का डोज ले लेता है और उन्हें इस बात की भनक तक नहीं लग पाती। उसे इस बात की जानकारी तब लगती है जब वह बुजुर्ग खुद सामने आकर बताता है कि उसने बारह बार Vaccine लिया है। वहीं चौरासी वर्षीय बुजुर्ग ब्रह्मदेव के घर वालों का कहना है कि अपने स्वास्थ्य की चिंता करना कोई खराब बात नहीं है और उन्होंने कोई कानून नहीं तोड़ा है, लेकिन पुलिस वाले इस प्रकार का सुलूक कर रहे हैं जैसे कि हम लोग कोई बहुत बड़े अपराधी हो, हम लोग कोई बहुत बड़े डकैत हो। मतलब कि पुलिस वाले दरवाजा तोड़कर उनके घर में घुस जाते हैं क्योंकि उन्हें चौरासी वर्षीय बुजुर्ग को गिरफ्तार करनी होती है। बाकी बिहार में कई अन्य बड़े अपराधी अभी भी फरार चल रहे हैं, उसके बारे में कब कहा जाएगा कि उन्होंने सिस्टम को तोड़ा और गिरफ्तारी उनकी होगी और उनके लिए कब इतनी सख्ती दिखाई जाएगी, यह तो हमें पता नहीं। लेकिन फिलहाल चौरासी वर्षीय बुजुर्ग के लिए पूरी पुलिस तंत्र पीछे लगी हुई है। उनके पूरी पुलिस तंत्र की कोशिश है कि जल्द से जल्द उन्हें गिरफ्तार किया जाए। और फिलहाल अब तो यह तय हो चुका है कि चौरासी वर्षीय बुजुर्ग ब्रह्मदेव को गिरफ्तारी के बाद से जेल भेजा जाएगा, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग ने साफ तौर पर कहा है कि उन्होंने पूरे सिस्टम को तोड़ने का काम किया है। आगे अगर इस संबंध में कुछ नई जानकारी आएगी तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल भारत सरकार के स्वास्थ्य विभाग को भी इसकी रिपोर्ट भेजी जा चुकी है और अगर केंद्रीय केंद्र सरकार की तरफ से इस संबंध में कुछ कहा जाएगा तो उसे भी हम आपको बताएंगे। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हों प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।